आगामी चुनाव के मद्देनजर मोदी सरकार रोज नए नए फैसले ले रही है। सरकार कभी किसानों को रिझाने की कोशिश करती है तो कभी बेरोजगार युवाओं को। वहीं अब मोदी सरकार ने सवर्णों को लेकर मास्टर स्ट्रोक खेला है, जिससे सरकार को काफी उम्मीदें हैं। वहीं दूसरी तरफ विपक्ष सरकार के इस फैसले को चुनावी जुमला बताकर हमलावर है। जब भी चुनाव होते हैं, आरक्षण का मुद्दा बाहर आ ही जाता है। अब जब लोकसभा चुनाव बेहद करीब हैं तो मोदी सरकार ने भी सवर्णों के आरक्षण का जिन बोतल से बाहर निकाल दिया है। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले सरकार ने आर्थिक रूप से पिछड़े सवर्णों के लिए 10 फीसदी आरक्षण का मास्टर स्ट्रोक खेल दिया है। केंद्रीय कैबिनेट ने आर्थिक रूप से कमजोर सवर्णों को शिक्षा और नौकरी में 10 प्रतिशत आरक्षण देने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। प्रस्ताव में लाभार्थियों की श्रेणी में आने वाले सवर्णों के लिए कुछ शर्तें रखी गई हैं। इनमें सालाना आठ लाख रुपए से कम की परिवार की आमदनी की अनिवार्यता जैसी शर्त भी शामिल है। वैसे सरकार के इस कदम को एससी/एसटी आरक्षण से जुड़े अध्यादेश पर सवर्णों की नाराजगी से बचने का तरीका माना जा रहा है। दरअसल तीन राज्यों में BJP की हार के पीछे एक बड़ी वजह सवर्णों की नाराजगी भी मानी जा रही थी। सवर्ण BJP का परंपरागत वोट बैंक माने जाते हैं। ऐसे में BJP आगामी चुनाव में भी सवर्णों की नाराजगी झेलने को तैयार नहीं दिख रही है। इसीलिए कहा जा रहा है कि BJP ने इसके मद्देनजर ही ये फैसला लिया है। वहीं अब सरकार इसे संविधान में संशोधन के लिए सदन में पेश करेगी, जहां से मंजूरी मिलने के बाद ही ये आरक्षण लागू होगा। वैसे जहां सरकार इस फैसले को लेकर गदगद नजर आ रही है, तो वहीं विपक्ष इसे चुनावी जुमला करार दे रहा है। कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता हरीश रावत ने इसे चुनावी जुमला करार देते हुए कहा कि इससे मोदी सरकार बच नहीं पाएगी। वहीं पाटीदार नेता Hardik Patel ने भी इसे चुनावी स्टंट बताया है। हालांकि आम आदमी पार्टी और एनसीपी ने सरकार के फैसले का स्वागत किया है, मगर दूसरी तरफ इसे राजनीति से प्रेरित कदम भी बताया है। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट कर कहा कि चुनाव से पहले भाजपा सरकार संसद में संविधान संशोधन करे, हम सरकार का साथ देंगे, नहीं तो साफ हो जाएगा कि ये मात्र भाजपा का चुनाव से पहले का स्टंट है। खैर, सरकार ने बड़ा दांव तो खेल दिया है, मगर इसका लाभ BJP को मिल पाता है या नहीं, ये देखना दिलचस्प होगा। DBLIVE की रिपोर्ट।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें DB Live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।